भाजपा की नई योजना है तैयार, भाजपा ऑफिस में सभी नौजवान बनेंगे चौकीदार। यही योजना है ना। लेकिन मैं कहता हूं, विजयवर्गीय जी, आपका बेटा बल्ला बहुत बढ़िया चलाता है, अफसर पे बैट चला रहा था, उसको बीजेपी ऑफिस में क्यों नहीं सिक्योरिटी गार्ड बना देते हैं?
congress party के युवा नेता, पार्टी के दिग्गज नेता kanhaiya kumar, उनको लेकर जो खबर सामने आ रही है वो ये है कि मोदी सरकार पर बोलकर बुरे फंस गए हैं kanhaiya kumar और आने वाले वक्त में kanhaiya kumar को सलाखों के पीछे भेजा जा सकता है। क्या सरकार से सवाल पूछना आज गुनाह हो गया है? और अगर सरकार से सवाल पूछना गुनाह हो गया है तो क्या विपक्षी पार्टी के नेताओं को अब आने वाले वक्त में एक के बाद एक कई बड़े झटके लगने वाले हैं? और जिस तरीके से अभी विपक्षी पार्टी के कई नेताओं पर हम छापा पड़ते हुए देख भी रहे हैं, सत्येंद्र जैन का जिक्र कर लें, जेल में है, सिसोदिया जेल में, और खबर आती भी है कि किस तरीके से उनकी गर्दन को दबोच कर घसीटते हुए ले जाते हैं। तो ये हाल विपक्ष का हो रहा है। जो विपक्ष सरकार से सवाल पूछ रहा है, जो विपक्ष देश की जनता के लिए काम कर, कर रहा है, वो अब सरकार के निशाने पर है। और उन्हीं में kanhaiya kumar का नाम भी शामिल है कि लगातार सरकार से सवाल पूछ रहे kanhaiya kumar क्या अब सीबीआई और ईडी के रडार पर आने वाले हैं? और क्या kanhaiya kumar पर भी ताबड़तोड़ छापे पड़ेंगे? आने वाले वक्त में उनकी भी गिरफ्तारी होगी। हालांकि kanhaiya kumar ने मोदी सरकार से जुड़ी एक बड़ी बात कही है और उन्होंने सरकार को आईना दिखाया है। kanhaiya kumar क्या कुछ कह रहे हैं, देखिए एक रिपोर्ट।
भाजपा की नई योजना है तैयार, भाजपा ऑफिस में सभी नौजवान बनेंगे चौकीदार। यही योजना है ना। लेकिन मैं कहता हूं, विजयवर्गीय जी, आपका बेटा बल्ला बहुत बढ़िया चलाता है, अफसर पे बैट चला रहा था, उसको बीजेपी ऑफिस में क्यों नहीं सिक्योरिटी गार्ड बना देते हैं? मंत्री का बेटा बनेगा सेक्रेटरी, मंत्री का बेटा बनेगा बीसीसीआई का सेक्रेटरी, और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपा ऑफिस में सिक्योरिटी गार्ड। हाय रे हिपोक्रेसी, इसी को हिपोक्रेसी कहते हैं ना। और बेईमानी किसको कहते हैं? देश की जनता को लगा कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सच ही बोलेंगे। मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगों ने। मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया। मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया। मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो देश ने थाली बजाया। सब कुछ किया इस देश ने, लेकिन देश अब तक इंतजार कर रहा है कि मोदी जी जो हमको कहे थे उसमें से एक भी चीज पूरा नहीं किए हैं। और ये देश की जो परिस्थिति है, इस परिस्थिति पे मुखर होकर के हमारे नेता बोलते हैं, इस बात का हमको गर्व है कि सरकार के सामने बिना झुके कोई लड़ता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है। उसको डराना चाहते हैं, उसको डराना चाहते हैं, उसको झुकाना चाहते हैं। अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चौकीदार, मोदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चौकीदार। ये चौकीदार नहीं है, ये देश के ठेकेदार हैं। और ये देश के ठेकेदार कैसे हैं? क्योंकि इस देश के लोगों का, उनके भविष्य को ये ठेके पे कर देना चाहते हैं।
ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें विस्तार से हमने अपने दर्शकों को दिखाया। तो सीधे-सीधे तौर पर जो तस्वीर इस वक्त kanhaiya kumar की आ रही है वो तस्वीर कहीं ना कहीं ये जाया करती है, वो तस्वीर कहीं ना कहीं ये साफ तौर पर बताती है कि क्या आने वाले समय के अंदर kanhaiya kumar जो हैं वो बहुत बड़ी मुश्किल में फंसने वाले हैं। और जिस तरीके से congress party के कई नेताओं का अगर जिक्र करें तो उन पर लगातार ताबड़तोड़ छापे या उनको लगातार जो है, आ, कहीं ना कहीं पूछताछ के लिए बुलाया गया। राहुल गांधी की संसद की सदस्यता खत्म कर दी गई। लेकिन सवाल तो यही पूछ रही है ना देश की जनता कि जो विपक्ष पर छापे मारे जा रहे हैं क्या ये ठीक है? सरकार से सवाल पूछना गुनाह है। अगर सरकार से महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य को लेकर सवाल नहीं पूछेंगे तो विपक्षियों से सवाल पूछेंगे। और क्या वाकई देश में लोकतंत्र पूरी तरीके से खत्म नहीं हो गया? क्योंकि लोकतंत्र के मायने तो जिस तरीके से आज नजर आ रहे हैं वो ये जाहिर तौर पर नजर दिखाते हैं कि लोकतंत्र यानी कि पूरी तरीके से फ्लॉप है। और लोकतंत्र की जो परिभाषा आज देखने को मिल रही है वो ये है कि लोकतंत्र का मतलब बीजेपी और मोदी सरकार। अब मैं सवाल जनता से कर लेता हूं, क्या सरकार से सवाल पूछना गलत है? तो देश की जनता भी चुप रहे। और आखिरकार कब तक विपक्षी पार्टी के नेताओं की इस तरीके से धरपकड़ होती रहेगी, उन्हें गिरफ्तार किया जाता रहेगा? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।